Hello guys, welcome to the YouTube channel of Teams for Win, and this is the analysis video of today's Serie A match between Bologna and Napoli. ये मैच होने जा रहा है रेनाटो डालारा स्टेडियम जो कि BOLOGNA का होम ग्राउंड है। इससे पहले कि इस मैच की एनालिसिस हम स्टार्ट करें, अगर आपने कल वाला पोर्तुगीज लीग का मैच खेला होगा वीडियो देखकर तो I hope आपके कमाल के रिजल्ट गए होंगे। एक प्लेयर को मैंने अपने टीम में पिक नहीं किया था, वो आपको करना था, क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत रिस्क लेते, जो कि मैंने अपने टीम में नहीं लिया था, तो उस डिफेंडर का नाम आ जाता, क्योंकि मैंने जो पेनल्टी टेकर्स का नाम दिखाया था वहाँ पर उनका नाम बड़े बड़े अक्षरों से लिखा हुआ था। बाकी तो सारे गोल स्कोरर्स हमारे थे ही, और जो कॉम्बिनेशन हमने बनाया था बहुत ही बढ़िया गया था, आपने खुद भी देखा होगा। सारी जनता ने क्या किया था, थ्री स्ट्राइकर्स वो लेके आए थे, कुछ लोगों ने तो स्ट्राइकर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन बना दिया था, लेकिन हमने कह दिया था कि हमारा कैसा कॉम्बिनेशन सही होगा, हमारे लिए बेस्ट अटैकर कौन होंगे वो भी मैंने बता दिया था। तो I hope ना कि अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आराम से आपके स्मॉल लीग्स क्लियर हुए होंगे और कोई दिक्कत वाली बात नहीं हुई होगी। सिर्फ जिन जिन लोगों ने पोसिनियोलो को नहीं रखा और उनके ओपोनेंट्स ने पोसिनियोलो लेने वाले प्लेयर्स आ गए तो उनको दिक्कत हुआ होगा, और कोई दिक्कत की चांसेस नहीं थी कल के मैच में। तो स्टार्ट करते हैं इस मैच की एनालिसिस। BOLOGNA अभी दसवें स्थान पर है और NAPOLI है छठे स्थान पर। मिसिंग प्लेयर्स की बात करें तो BOLOGNA के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर खेल नहीं खेल रहे, उनमें सेंटांडर जिनके मेन स्ट्राइकर थे और पोली नहीं खेलेंगे। NAPOLI के ऊपर ऐसा कोई लॉस नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें, NAPOLI पिछले पाँच अवे मैचेस में जीती है छः में से। BOLOGNA पिछले पाँच होम मैचेस में काफ़ी ख़राब फॉर्म पर नजर आई है और होम मैचेस में इनका रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब रहता है comparative compare to away matches. Napoli अगर हम आखिरी छः हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो उनमें से पहले के जो तीन मैचेस थे काफ़ी डोमिनेटिंग वो रहे थे, सारे मैचेस उन्होंने जीते थे, बंचेस में गोल करे थे। लेकिन पिछले सीजन से जैसे ही BOLOGNA का कोच बदला है, इनके लिए फॉर्चून काफ़ी बदल चुके हैं। पिछले तीन मैचेस जो हुए हैं पिछले सीज़न से, उनमें से दो में NAPOLI हारी है और एक मैच जो NAPOLI जीती है वहाँ पर भी वो हार सकते थे, आखिरी मोमेंट पे जाके ड्रीस मर्टिन्स के गोल से वो जीत पाए थे, नहीं तो तीनों के तीनों मैच ही NAPOLI को जीत नसीब नहीं होती। और जैसे मैंने बताया BOLOGNA का होम मैचेस के रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब है, तो फोर्टीन प्लेस पे आ जाती हैं वो। दोनों टीमों के बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत आइडिया दे देता हूँ। NAPOLI की बात करें तो पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो NAPOLI की तरफ से आपको याद रखना है वो है ये पोजीशन फुटबॉल खेलते हैं। बहुत सारे पासर्स हैं इनके पास जो कि लगभग अस्सी या उससे भी ज़्यादा पासेस आपको पर मैच खेल के देंगे। मतलब अगर आप Dream11 की बात करोगे तो लगभग साढ़े तीन से चार पॉइंट या उससे भी ज़्यादा पर प्लेयर आपको देगा पासिंग के लिए। मतलब कुछ प्लेयर्स होंगे जिनके नाम मैं आगे बताऊंगा। Playing style wing dependent football ये खेलते हैं, ठीक है, लेकिन पहले ही मिनट से अटैक पे जाने की मेंटालिटी नहीं है इनकी। ये थोड़ा बहुत मिडफील्ड में पहले खुद के गेम को सेट कर लेते हैं, उसके बाद विंग स्प्रेड वगैरह करते हैं। सेंटर स्ट्राइकर दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जनरली विंग डिपेंडेंस से भी यहीं पे ज़्यादा भरोसा रखते हैं। डिफेंस उतना खास नहीं है, लेकिन इनके जो दोनों फुल बैक्स हैं ये काफ़ी अच्छा ओवरलैप वगैरह करते हैं, गोल्स असिस्ट सब कुछ करा हुआ है अभी तक इन सीजन में उन दोनों फुल बैक्स ने।
अगर आप BOLOGNA की तरफ से बात करेंगे तो ये भी विंग डिपेंडेंट फुटबॉल खेलती है, लेकिन NAPOLI का जो सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है पोजीशन फुटबॉल, ये इनके पास नहीं है। इनके पास कतई कोई खास पासर्स नहीं है। अगर NAPOLI 10 में से 8 मैच में पोजीशन रखती है तो BOLOGNA हो सकता है 10 में से 1 या 2 मैच में पोजीशन रखे, ठीक है। आ, लेकिन डिस्ट्रक्टिव फुटबॉल काफ़ी खेलते हैं, पहले मिनट से अटैकिंग मोड पे जाते हैं, गोल्स काफ़ी कंसीड करते हैं, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि गोल्स वापस करने लायक प्लेयर्स भी इनके पास हैं। सेंट्रल स्ट्राइकर का इशू इनके लिए भी थोड़ा बहुत चल रहा है अभी, क्योंकि आपने देखा उनके मेन सेंट्रल स्ट्राइकर जो है सेंटांडेर, जिनका ये हेड टू हेड मैच में रिकॉर्ड भी काफ़ी सही है, वो आज के मैच में नहीं खेल रहेंगे और इस सीज़न में भी नहीं खेल रहे हैं शायद आगे कोई मैचेस, तो इसीलिए इनके लिए ये थोड़ा बहुत दिक्कत है। बाकी इनका भी डिफेंस उतना अच्छा नहीं है। तो आज के मैच में पहले ही मैं आपको बता देता हूँ कि दोनों ही टीमों से आपको गोल देखने के चांसेस हैं। आगे कुछ चीज़ें हम देखते हैं। आखिरी जो हेड टू हेड मैच हुआ था, NAPOLI को यहाँ पर हरा दिया था BOLOGNA ने। NAPOLI की तरफ से गोल किया था फर्नांडो योरेंते ने। दूसरे हाफ में NAPOLI के BOLOGNA की तरफ से सैनसोने ने गोल किया था जो कि विंग पे खेलते हैं, और यहाँ पर ऑल्सन ने गोल किया था। रिपोर्ट की बात करें तो आप देखेंगे दोनों ही टीम का डिफेंस यहाँ पर सही नहीं था, जैसे मैंने आपको बताया। BOLOGNA ने मिडफील्ड से कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करा। यही एक चीज़ होती है NAPOLI के अगेंस्ट में BOLOGNA का कि हमेशा वो मिडफील्ड में डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं NAPOLI को, जिसकी वजह से NAPOLI जो मिडफील्ड में सेट होके मैच में आगे बढ़ती है वो होता नहीं है, ठीक है। NAPOLI का अटैकिंग ट्रायो इंक्लूडिंग इनके जो दोनों विंगर्स है, इन्होंने कमाल का फुटबॉल खेला है, आप देख सकते हैं। लॉरेंसो इंसीनिये लेफ्ट साइड से और हिरविंग लोजानो राइट साइड से। गोल्स हालांकि नहीं करे हों लेकिन अच्छा फुटबॉल उन्होंने खेला है। और जैसे ही NAPOLI के पास पोजीशन आ गया, आप देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट पासर्स जिएलिंस्की, फाबियन रुइस, कालिदो कुलिबाली, ये कुछ नाम है, आगे भी आपको दिख जाएगा इनके नाम। इंसीनिया के क्रॉसेस थे, उसके बाद जिएलिंस्की जो सेट पीस वगैरह भी लेते हैं, और स्कोरुप्सकी जो कि BOLOGNA के गोलकीपर हैं, सबसे ज़्यादा सेव्स। आखिरी में अगले मैच में भी यही कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करते हैं, डायरेक्टली आ जाते हैं हेड रिसेंट कुछ मैचेस में। BOLOGNA रिसेंट कुछ मैचेस की अगर बात करें तो सासुओलो के अगेंस्ट में वो हारे थे। मैं आपको पहले BOLOGNA का दिखा देता हूँ। उनके तरफ से गोल किया था लेफ्ट विंगर मूसा बैरो, जो कि कमाल के फॉर्म पे चल रहे हैं रिसेंट कुछ मैचेस में। इन्होंने गोल किया था। राइट विंगर ओर्सोलिनी भी ठीक ठाक फॉर्म पर रहे थे, अच्छा खेला था, लेकिन गोल्स वगैरह नहीं कर पाए थे। मिडफील्ड में इनका ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं होता है, अटैक में सिर्फ एक होते हैं सोरियानो जो थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन वगैरह रखते हैं, पासिंग वगैरह करते हैं, उतना ज़्यादा नहीं। अगर आप इनको मिस भी कर दो तो भी दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन BOLOGNA के मिडफील्ड में क्रिएटिव माइंड की अगर बात करें तो ये सोरियानो ही कुछ हद तक कोशिश करते हैं। बाकी डिफेंस की बात जितनी कम करें उतनी बेहतर। सासुओलो ने कहाँ पे हिट किया, दोनों ही गोल इनके विंगर्स ने किया, ठीक है, और एक असिस्ट इनके फुल बैक ने भी निकाला, मतलब इनके अगेंस्ट भी विंग का कितना ज़्यादा काम होता है आपने देख लिया, ठीक है। डिफेंस की बात जितना कम करे उतना बेहतर। सासुओलो ने भी विंग का इस्तेमाल किया और NAPOLI को रिप ऑफ कर दिया। NAPOLI, NAPOLI नहीं, ये BOLOGNA होगा, मैंने गलत लिख दिया। तो BOLOGNA के पास यहाँ पर पोजीशन नहीं था।
और सोलिनी जो कि मैंने आपको दिखाया राइट विंग पे खेल रहे थे, ये हमेशा कुछ कंट्रीब्यूशन रखते हैं, भले ही गोल असिस्ट वगैरह ना करें, इनके सबसे ज़्यादा क्रॉसेस थे। कगलियारी के अगेंस्ट में यहाँ पर वन वन का ड्रॉ हुआ। फिर से आपको दिख जाएगा लेफ्ट विंगर मूसा बैरो, जैसे मैंने बताया रिसेंट कुछ मैचेस में कमाल के फॉर्म पर है। यहाँ पर उन्होंने गोल किया मिडफील्ड में वन मैन आर्मी सोरियानो और कोई खास नहीं। कगलियारी ने यहाँ पर एक गोल वापस कर दिया था क्योंकि डिफेंस इतना सही होता नहीं है और अगर अटैकर्स फेल हो जाएं BOLOGNA की तरफ से तो वो ऐसी टीम नहीं है कि वो एक गोल करके उनको पूरा मैच डिफेंड कर सके। ठीक है, विंग प्ले यहाँ पर एक्टिव था लेकिन एक गोल के सिवाय और कुछ खास हुआ नहीं। BOLOGNA ने यहाँ पर कुछ हद तक पोजीशन रख लिया था, तो जैसे मैंने बताया कि दस में से दो मैचेस ऐसे होंगे जहाँ पर BOLOGNA पोजीशन रखेगी, तो उनमें से एक ये था जहाँ पर कुछ हद तक सोरियानो, जैसे मैंने बताया मिडफील्ड से एक लौते प्लेयर हैं जो कि कुछ हद तक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और साथ में टोमियासु और ओरसोलिनी के फिर से क्रॉसेस। अभी रोमा के आगे इसमें जीत, और यहाँ पर आपको पूरी तरीके से इनकी स्ट्रेंथ जो है समझ में आ जाएगी। तो आप देखेंगे पहले कि क्या किया था BOLOGNA ने, दोनों ही जो तीनों ही जो गोल आए वो आए थे इनके विंगर से, और सोलिनी ने यहाँ पर गोल कर दिया और बाकी दोनों गोल और असिस्ट किया था मूसा बैरो ने। मतलब कितने धमाकेदार फॉर्म पे ये चल रहे हैं आप देख ही सकते हो, और अनडाउटेडली BOLOGNA की तरफ से सबसे बड़े प्लेयर हो सकते हैं आज के मैच में आपके लिए। ठीक है, आगे ही मैं कुछ चीज़ें और दिखाऊंगा आपको जहां पर एक असिस्ट इनके फुल बैक ने प्रोवाइड किया था। रोमा की तरफ से अगर बोला जाए तो यहाँ पर मिकितारियन ने गोल करा था, जो खुद भी विंग पे खेलते हैं, मतलब आप समझ सकते हैं यहाँ पर भी विंगर का ही विंगर्स का ही काम था। बाकी यहाँ पर रोमा भी काफ़ी खराब फुटबॉल खेली थी, कुछ बताने लायक है नहीं। BOLOGNA की डिफेंसिव मिडफील्ड ने यहाँ पर ठीक ठाक काम करा था। रोमा के पास यहाँ पर पोजीशन था, मतलब फिर से BOLOGNA के पास पोजीशन नहीं, और रोमा ने सेट पीस से गोल करा। और सोलिनी के फिर से पांच क्रॉसेस इंक्लूडिंग एक गोल भी आज के मैच में उनको मिल गया। और स्कोरुप्सकी जो कि आज के मैच में दोनों टीम्स में से आपके लिए बेटर चॉइस गोलकीपर हो सकते हैं, सबसे ज़्यादा सेव्स इन्होंने बनाए थे। तो ये है BOLOGNA आपके लिए। आपने देखा पूरी तरह से विंग डिपेंडेंट फुटबॉल ये खेलते हैं और इनका खुद का भी विंग प्ले की अगेंस्ट में प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, डिफेंस की बात ज़्यादा हम नहीं करेंगे तो ही बेहतर, पोजीशन नहीं रखते हैं तो बिल्कुल एक्यूरेट प्लेयर्स को छोड़कर आप ज़्यादा प्लेयर्स को नहीं रख सकते BOLOGNA की तरफ से। अ, इनके जो मूसा बैरो प्लेयर हैं ये कमाल के फॉर्म पे चल रहे हैं, पिछले कुछ मैचेस में बहुत सारे गोल्स वगैरह उन्होंने करे हुए हैं। और देखना होगा आज के मैच में NAPOLI इनके अगेंस्ट में कैसी मार्किंग करके आती है। और इनके जो दोनों फुल बैक्स हैं उतना ज़्यादा कंट्रीब्यूट वगैरह करते नहीं हैं, तो ज़्यादा कुछ बताने लायक और कुछ है नहीं। इनके जो गोलकीपर हैं हालांकि ये काफ़ी अच्छे फॉर्म पर हैं और काफ़ी अच्छे स्टैटिस्टिक्स हैं इस सीज़न में इनके। NAPOLI की तरफ से बोला जाए तो अटलांटा जिन्होंने पूरी तरीके से इनको रोन दिया था, और ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा NAPOLI की तरफ से। NAPOLI के अगेंस्ट में काफ़ी टीमों ने क्लीन शीट रख के भी जीत हासिल करा है, क्योंकि NAPOLI ऐसी टीम नहीं है कि पहले मिनट से वो गोल करने जाएंगे, वो सेट होने की कोशिश करते हैं और उसी बीच अगर कोई टीम उनको दबोच लेती है उनके मिडफील्ड को, तो उनके लिए जो सारे प्लान्स वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, और अगर मिडफील्ड ख़त्म हो जाए तो ऑफकोर्स फॉरवर्ड के लिए बॉल आगे जाएगा ही नहीं। तो अटलांटा ने कहाँ से हिट किया आप देख सकते हैं, उनके जो विंग बैक है इन्होंने गोल किया था और एक गोल किया था पसालिच ने, असिस्ट भी किया था इनके राइट बैक पे जो खेल रहे थे इन्होंने। NAPOLI जैसा मैंने बताया मिडफील्ड पूरी तरीके से झंझोर के रख दिया, इसीलिए फॉरवर्ड्स के पास बॉल गए ही नहीं। ठीक है, अटालांटा ने विंग का काफ़ी इस्तेमाल किया था, एक गोल वहाँ से आया। डिफेंडिंग काफ़ी ख़राब NAPOLI का। NAPOLI यहाँ पर हारी, काफ़ी बुरी तरीके से हारी, फिर भी पोजीशन आप देखिए इनके पास है। और पासेस के मामले में फिर से आपको कालिदो कुलीबाली, मारियो रुई, ये नाम ध्यान से देख लीजिएगा, और Fabian Ruiz. Mario Rui left back खेलते हैं। और जैसा कि आपने देखा कि NAPOLI अभी तक आपने देखा कि विंग डिपेंडेंट फुटबॉल क्योंकि खेलती है, तो मारियो रुई कमाल के फॉर्म पर हैं। और मैंने पहले ही जो बताया कि दोनों जो इनके फुल बैक्स हैं कमाल के फॉर्म पर हैं। NAPOLI का यहाँ पर आपको स्ट्रेंथ देखने को मिलेगा रोमा के अगेंस्ट में, जहाँ पर उन्होंने जीत हासिल करा, जहाँ पर उनके दोनों ही गोल करे थे विंगर्स ने, इंसिनिये और कालेहॉन, साथ में मारियो रुई जो उसकी सबसे इंपॉर्टेंट डिफेंडर हैं आज के मैच में दोनों टीम्स के मिलाकर उन्होंने एक असिस्ट प्रोवाइड किया था। यहाँ पर भी मिडफील्ड उतना सही नहीं था, लेकिन ये जो दोनों प्लेयर्स हैं ना, जिएलिंस्की और फाबियन रुइस, ये दोनों कमाल के फॉर्म पर चलते हैं और इन दोनों के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है क्रिएटिविटी लाने की मिडफील्ड से। यही जो है सारे पासेस वगैरह, मूव्स वगैरह बनाते हैं मिडफील्ड से। तीसरे जो मिडफील्डर हैं डेम या डेमे, जो भी इनका नाम है, ये डिफेंसिव क्वालिटी पोजेस करते हैं और रिसेंट कुछ मैचेस में इनका परफॉर्मेंस कभी भी अच्छा नहीं चल रहा है, इसीलिए रेगुलर गोल कंसीड कर रही है NAPOLI. रोमा यहाँ पर वैसे ही डिफेंसिव फॉर्मेशन के साथ आई थी, तो खास कुछ था नहीं उनके लिए। एक गोल फिर से मिकितारियान नहीं किया था जो कि विंग पे खेल रहे थे। सेट पीस से गोल मिला NAPOLI को। NAPOLI के पास पोजीशन पोजीशन था, लेफ्ट साइड का ज़्यादा इस्तेमाल किया जहाँ पर लॉरेंसो इंसिनिये खेलते हैं। और आज के मैच में आपके लिए NAPOLI की तरफ से सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं, क्योंकि वैसे भी आज के मैच में आपको विंग का काम देखने को मिलेगा। और इंसिनिया अनडाउटेडली सबसे इंपॉर्टेंट विंगर है NAPOLI के टीम में। गोल स्कोरिंग थ्रेट काफ़ी पोजेस कर सकते हैं, सेट पीस भी ले सकते हैं काफ़ी अच्छा, असिस्ट पोटेंशियल भी तो है ही। और पासेस के मामले में फिर से Kalidou Koulibaly, Zielinski, Fabian Ruiz, Mario Rui, same नाम, और साथ में यहाँ पर डी लॉरेंसो का भी नाम आ गया। और रुई ने यहाँ पर सात क्रॉसेस भी निकाले थे, जिनमें से एक असिस्ट आया एसी मिलान के अगेंस्ट में। फिर से आपको अगर उनकी स्ट्रेंथ देखनी है तो फिर से आप देखेंगे कि इन पर यहाँ पर राइट फुल बैक का कंट्रीब्यूशन था जिन्होंने गोल करा। राइट विंग पे खेल रहे काले हॉर्न ने यहाँ पर असिस्ट भी निकाला। इंसिनिया का यहाँ पर भी परफॉर्मेंस अच्छा था, गोल नहीं कर पाया अलग बात। और ड्रीस मार्टिन्स ने यहाँ पर गोल करा था। एसी मिलान उस तरह से विंग स्प्रेड नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी उनके लेफ्ट फुल बैक ने यहाँ पर गोल किया था, आप देख सकते हो, और एक गोल पेनल्टी से करा था। बाकी उतना अच्छा नहीं खेल पाई थी एसी मिलान, विंग का इस्तेमाल नहीं किया, अटैकिंग थर्ड में भी काफ़ी इश्यूज थे। तो फिर से आप देखते हैं क्रिएटिव मिडफील्ड, मतलब जिएलिंस्की, फाबियन रुइस फिर से यहाँ पर अच्छा खेला, विंग प्ले का कंट्रीब्यूशन रहा। मिलान उस तरह से विंग का इस्तेमाल नहीं कर पाए, इसीलिए वो जीत नहीं पाए बड़े गोल के मार्जिन से। NAPOLI ने सेट पीस से गोल किया, फिर से पोजीशन रखा, फिर से फाबियन रुइस का नाम को दिख जाएगा पासिंग की वजह से। तो ये है NAPOLI. पहला जो चीज़ आपको फैंटेसी के प्लेयर के तौर पर समझना है कि वो पोजीशन रखते हैं, क्योंकि तो इनके कुछ चार पांच नाम मैंने आपको बताए हैं, ये साढ़े तीन से चार या उससे भी ज़्यादा पॉइंट्स आपको देने की क्षमता रखते हैं पासिंग के ऊपर डिपेंड करके। Point number one. Point number two है आ, कि विंग डिपेंडेंट फुटबॉल खेलते हैं जैसे, वैसे ही विंग के अगेंस्ट इनका प्रॉब्लम भी होता है। मिडफील्ड में जीएलएस की फाबियन रुइस, इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है क्रिएटिविटी बनाने का, अटैकिंग मूव्स वगैरह बनाने का। तो इन दोनों में से कम से कम एक को तो आपको रखना ही है, आगे मैं और समझाऊंगा डिटेल में।
और डिफेंस इनका अच्छा नहीं है, और क्योंकि डिफेंसिव मिडफील्ड में जो खेलते हैं डेमे, उनका उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हो रहा है, तो इसीलिए, और वैसे भी इनकी डिफेंस उतनी भी अच्छी क्वालिटी की नहीं है, तो हर मैच में ये लगभग गोल कंसीड कर रहे हैं। तो ये सब कुछ देखने के बाद आज के मैच में मुझे दोनों ही टीमों से गोल्स की उम्मीद है। गोल्स मैं कह रहा हूँ मतलब एक से ज़्यादा। रिजल्ट चाहे किसी भी टीम के सपोर्ट में आए, लेकिन मुझे लगता है यही आपके लिए काफ़ी हो सकता है आपको टीम बनाने के लिए, क्योंकि BOLOGNA के कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स नहीं खेल रहे हैं, ठीक है, और NAPOLI के इंडिविजुअल क्वालिटीज़ थोड़ा सा बेटर है और उनका कोच चेंज हुआ है, तो हो सकता है कुछ टेक्टिकल चेंजेस भी वो करें, जैसा कि पिछले हेड टू हेड मैचेस में हुआ था उससे। तो हो सकता है कि NAPOLI आज के मैच में थोड़ा सा एज लेकर आए आज के मैच में और जीत भी जाए, लेकिन मुझे लगता है कि दोनों टीमों से गोल्स आएंगे और इसीलिए आज के मैच में जब हम टीम बनाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि लेसर डिफेंस और सबसे इंपॉर्टेंट कुछ अटैकर्स को ही हम लेकर चल रहे हैं। सेट पीस टेकर्स की बात करें तो बैरो, सैंसोने और पलासियो पेनल्टी में आते हैं, फ्री किक में आते हैं पोली, बैरो और ऑर्सोलिनी। NAPOLI के होकर इंसिनिए, मर्टिन्स और मिलिक पेनल्टी लेते हैं और इंसिनिए, मर्टिन्स कमाल के फ्री किक टेकर भी हैं, साथ में Politano. Attacking point of view से बात करें तो ओर्सोलिनी हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं, आप देख सकते हैं। थोड़े से इनकॉन्सिस्टेंट जरूर हैं, लेकिन आप इनको मिस नहीं कर सकते स्मॉल लीग में। साथ में मूसा बैरो और पलासियो। NAPOLI के होकर मिलिक हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं और यहाँ से मर्टन्स और इंसिनिए। BOLOGNA के हाईएस्ट असिस्ट मेकर भी ओर्सोलिनी ही हैं, साथ में इम्बाए जो कि इनके लौते डिफेंडर हैं जिनका गोल स्कोरिंग असिस्ट पोटेंशियल है, और साथ में सनसोने। NAPOLI के होकर कालेहॉन, इंसिनिए और Fabian Ruiz. Fabian Ruiz assist potential भी रखते हैं, साथ तो पासिंग के पॉइंट्स ये हर मैच में आपको देते ही हैं। अभी एक बार देख लेते हैं दोनों टीम के पॉसिबल लाइनअप्स फॉर्मेशन। तो मुझे लगता है दोनों टीम इस तरह के फॉर्मेशन के साथ आएंगे जहां पर आपको यहां पर हिसाज के जगह पर मारियो रुई अगर खेलते हैं तो आंख बंद करके उनको ले लेना, लेकिन अगर वो नहीं खेलेंगे तो आप हिसाज को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन उतना ज़्यादा मैं रेट नहीं करूँगा इनको। डी लॉरेंसो पिछले मैच में गोल करा हुआ है इन्होंने, और क्योंकि NAPOLI विंग डिपेंडेंट फुटबॉल खेलती है तो इनको आपको लेना भी लॉजिकल है और सारी जनता लेने भी वाली है वैसे भी। फाबियन रुइस और जीएलएस की दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। जीएलएस का हेड टू हेड रिकॉर्ड काफ़ी सही है, मैंने जो तीन चार मैचेस देखे हैं, और फाबियन रुइस का रिकॉर्ड हाल ही में काफ़ी अच्छा चल रहा है। पासिंग के पॉइंट दोनों ही आपको दे देंगे, असिस्ट पोटेंशियल थोड़ा ज़्यादा फाबियन रुइस रखते हैं, तो इसीलिए थोड़ा बहुत फाबियन रुइस आपको ऊंचा दर्जा दिखेगा, लेकिन क्रेडिट इनका काफ़ी हाई है। मैं आगे आपको दिखाता हूँ। इंसिनिए और कालेहॉन पोलिटानो में से कोई एक विंग पे खेलेंगे और ये दोनों पोजीशन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। स्ट्राइकर्स में से बर्टन्स अगर खेलते हैं तो मैं इनको ही हाई प्रायोरिटी दूंगा, क्योंकि ये काफ़ी इंडिविजुअल क्वालिटी इनका ज़्यादा है, सेट पीस में भी काफ़ी अच्छे हैं, लॉन्ग रेंजर्स काफ़ी अच्छा लेते हैं, स्क्रीमर्स जो हम कहते हैं, तो इसीलिए बाकी अगर आप चाहो तो मिलिक को भी ले सकते हो। मैं आगे आपको समझाता हूँ क्या क्या करना है। BOLOGNA की तरफ से बैरो और ओर्सोलिनी सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होंगे आज के मैच में। ओर्सोलिनी थोड़े से इनकॉन्सिस्टेंट है, लेकिन मुझे नहीं लगता आज के मैच में इनको मिस करना सही होगा।
यहाँ से सोरियानो एक लौते मिडफील्डर हैं जिनके ऊपर आप अटैकिंग कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी सोच रहे हो तो रख सकते हो। दोनों टीमों की डिफेंस ही उतना सही नहीं है, इसीलिए मैं फुल बैक्स भी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट देने वाला हूँ। और यहाँ से एम बाय जिनका असिस्ट पोटेंशियल है, अगर आप चाहो तो इनको मिस भी कर सकते हो, लेकिन डिफेंस में से यही एकमात्र ऑप्शन है जो मुझे लगता है आप ले सकते हो। साथ में डानिलो का ऑप्शन आता है, ये कई कई कबार ओवरलैप कर लेते हैं और सेट पीस में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। अभी एक बार देख लेते हैं Dream11 की टीम। मैं यहाँ पर सिर्फ गाइडेंस के लिए एक टीम समझाऊंगा, फुल टीम के लिए आपको करना पड़ेगा Telegram Channel ज्वाइन, जिनका लिंक जिसका लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप अपने telegram पे सर्च बार पे सर्च कर सकते हो TEAMS4WIN लिख के। 72 के के ऊपर एक सब्सक्राइबर वाला आपको चैनल दिख जाएगा, वहाँ पर ज्वाइन कर लेना अगर आपको लाइन अप आने के बाद फुल टीम चाहिए हो तो। अभी एक बार देख लेते हैं Dream11 की टीम। तो मेरे ख्याल से ये आप इस तरह से एक टीम फॉर्मेशन कर सकते हो। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर फाबियन रुइस को नहीं रखा है, बल्कि मैंने सोरियानो को रख दिया है। जीएलएसके को मैंने रखा है क्योंकि मेरे को कम क्रेडिट में मिल रहे हैं, इसीलिए। एम बाय एक लौता डिफेंडर, साथ में डी लोरेंजो और मारियो रुई अगर खेलते हैं तो, अगर नहीं खेलते हैं तो इनको ड्रॉप कर लेना। रॉबर्टो सोरियानो एक लौता मिडफील्डर, सेंट्रल मिडफील्डर की अगर बात करें सबसे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर फाबियन रुइस को रख सकते हो, इससे सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बन जाएगा। ये दोनों ही आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाबियन रुइस का असिस्ट पोटेंशियल भी ज़्यादा है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा क्रेडिट ले रहे हैं सेंट्रल मिडफील्डरों की तरफ से, इसीलिए मैंने इनको ड्रॉप करके सोरियानो को लिया एक बैलेंस टीम बनाने के लिए। बाकी अगर आप चाहो तो वो भी कर सकते हो। स्ट्राइकरों में से इंसिनिये और बैरो, ये दोनों मेरे लिए मस्ट हैव हैं और इन दोनों के ऊपर ही आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन भी डिपेंडेंसी करवा सकते हो। और ड्रीस मार्टिन्स को मैंने रखा है, अगर वो खेलते हैं तो, अगर नहीं खेलते हैं तो मिलिक को ट्राई कर सकते हो, लेकिन आ, मुझे ड्रीस मार्टिन्स थोड़ा ज़्यादा बेटर ऑप्शन लगते हैं। मिलिक अगर खेलते हैं तो मिलिक के जगह पर आग अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो यहाँ पर पलासियो को भी रख सकते हो। क्या है कि सेंट्रली स्ट्राइकर का मुझे उतना ज़्यादा रोल नहीं नज़र आ रहा है, बाकी दोनों ही सेम क्रेडिट ले रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। आप किसी को भी ट्राई कर लो, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और सोलिनी मेरे लिए बहुत बड़े पंट हो सकते हैं बड़ी लीग में, जैसा कि मूसा बैरो हैं। बेस्ट कैप्टन चॉइस यहाँ से ओरसोलिनी, कालेहॉन, इंसिनिये, बैरो और अलग हटके ड्रीस मार्टिन्स। ठीक है, तो ये रही सारी एनालिसिस और ऑब्जर्वेशन। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, Telegram Channel पर ज़रूर ज्वाइन हो जाना। यहाँ पर सिर्फ फुटबॉल की नहीं, बाकी सारे जो मैचेस लिस्टेड हैं Dream11 के सारे मैचेस की full team with captain vice captain वहाँ पर पोस्ट होता रहता है। अगर आप नहीं हो तो सारी फ्री की चीज़ें आप मिस कर जाओगे। तब तक के लिए best of luck for this match and good bye for now.